नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं बनाने जा रही हूँ गुंदा यानी कि लेसुआ और केरी का बहुत ही शानदार टेस्टी अचार। गर्मी के मौसम में गुंदा और केरी हर जगह आसानी से मिल जाते हैं, तो आज हम इन्हीं का शानदार अचार बनाने जा रहे हैं। तो इसके लिए मैंने ये एक पाव गुंदा लिए हैं, इनको मैंने डंठल के समेत ही धो लिया है। पहले इनके डंठल हमें नहीं निकालने हैं, वरना इनका जो चिपचिपा पदार्थ होता है वो बाहर आ जाएगा और जो पानी की नमी है वो अंदर चली जाएगी। इसलिए इनको डंठल के समेत ही धोकर और इस तरह से पोंछ लेना है और इनका सारा मॉइस्चर ख़त्म कर देना है। ये देखिए, थोड़ी देर के लिए मैंने इनको पंखे की हवा में रखा, ये बिल्कुल अच्छे से सूख चुके हैं। और इनके ऊपर जो ये डंठल है इसको अब हम हटा देंगे अचार बनाने से पहले, ताकि अचार अच्छे से बन सके। और ये चार मैंने केरी ली है आधा किलो, इनको भी हम धोकर अच्छे से पोंछ लेते हैं। केरी को पोंछना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये केरी हमारे तक पहुँचते पहुँचते न जाने कितने केमिकलों से होकर गुजरती है। ये केरी बहुत ही पक्की थी, मेरे से नहीं कटी तो मैंने इनको दे दी, इन्होंने मुझे काट कर छोटे छोटे टुकड़ों में दी है। ये देखिए, ये केरी तैयार है। और इधर जो लेसुए हैं उनको भी मैं डंठल से अलग कर देती हूँ। आपके पास बड़े वाले लेसुए या गुंदे हों तो उनको भी ले सकते हैं, मेरे पास ये छोटे वाले हैं। बड़े वाले लेसुए जो होते हैं उनका और भी अच्छा अचार बनकर तैयार होता है, क्योंकि उनमें थोड़ा सा गुदा ज़्यादा होता है, इनमें कम होता है। ये देखिए, मैंने ये सारे लेसुए तैयार कर लिए हैं। और अब हम इनका सूखा मसाला तैयार करते हैं। तो इसके लिए मैंने चार चम्मच मेथी दाना लिया है। इनको हम लो फ्लेम पर भुनेंगे, ज़्यादा नहीं भुनना है, हल्का सा जब कलर चेंज होने लग जाए तब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। ये देखिए, थोड़ा सा हल्का कलर हो चुका है, तो मैंने इसमें दो चम्मच सौंफ डाल दी है। गैस की फ्लेम बंद कर चुके हैं और बंद गैस पर ही गरम कढ़ाई में हम थोड़ी सी सौंफ को भुनेंगे और एक चम्मच हम कलौंजी डालेंगे। इसको भी हम मसालों के साथ भून लेंगे और इनको हम साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। एक कढ़ाई में मैंने चार चम्मच तेल लिया है सरसों का और इसमें एक चम्मच मैंने छोटी चम्मच से हींग डाली है। हींग जब अच्छे से गरम तेल में तड़क गई तब मैंने कटी हुई केरी डाल दी है तेल में।
बड़े वाले गुंदे हों तो पहले केरी की बजाय गूंदे डालना। मेरे पास छोटे वाले गुंदे हैं, इसलिए मैंने पहले केरी डाली है, बाद में गुंदे डालूँगी। दो मिनट के लिए तेल में हम केरी को फ्राई करेंगे और गैस की फ्लेम हम कम कर देंगे क्योंकि तेल एक बार अच्छे से गर्म हो चुका है। और दो मिनट के बाद मैं ये गुंदे डाल देती हूँ तेल में और कुछ पाँच मिनट तक हम इनको पकाएँगे ताकि गुंदों का जो चिपचिपापन होता है वो सारा ख़त्म हो जाए। ये अचार बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होता है और खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट होता है। ये देखिए, पाँच मिनट हो चुके हैं। अब मैंने इसमें एक बड़ी चम्मच भर के हल्दी पाउडर डाल दिया है। इसे भी हम मिला देते हैं और अब गैस की फ्लेम हम बंद कर देंगे। दो चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाला है मैंने। इसे भी अच्छे से मिला देते हैं। मिर्च अपने हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हो। ये खाने वाली जो चम्मच होती है, उससे मैंने दो चम्मच लाल मिर्ची डाली है और जो भून कर मसाले तैयार किए थे, वो मसाले ऐड कर दिए हैं मैंने। इनको भी हम अच्छे से मिला लेते हैं। ये देखिए, मसाला जितना ज़्यादा होगा, अचार उतना ही बढ़िया बनकर तैयार होगा। बिना मसाले के अचार खाना भी अच्छा नहीं लगता। तो ये देखिए, मसाला बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है। और ये रेडीमेड अचार का मसाला है। ये मैं चार चम्मच भर के डालूँगी। स्वाद के अनुसार नमक डाल रही हूँ। अगर आपके पास ये रेडीमेड मसाला ना हो अचार वाला तो आप इसके स्थान पर चार चम्मच पीली सरसों उसे भी कूट कर डाल सकते हो। इससे जो अचार है बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होता है। अचार में अच्छी खटाई आती है और अचार लंबे समय तक चलता भी है बढ़िया तरीके से। ये देखिए, सारे मसाले मैंने मिला दी और एक चम्मच हींग पहले डाल दी मैंने और आधा चम्मच हींग अब और डाल रही हूँ मैं। ये देखिए, हींग जब मैंने डाली है तो गैस की फ्लेम को मैंने थोड़ा सा फिर से चालू किया है। ये देखिए, और जो हमारा अचार है, ये बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होने वाला है। ये रेडीमेड जो मसाला था अचार का, वो मैंने डाल दिया है। इसे भी अच्छे से मिला लेते हैं।
अचार को हमेशा सूखे हाथों से और सूखे चम्मच से ही निकालना चाहिए। अचार में कभी भी गीला बर्तन नहीं डुबोना चाहिए, गीले हाथ नहीं लगाने चाहिए, तो लंबे समय तक अचार चलता है। हमारा अचार बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। और ये देखिए, अचार बिल्कुल बन चुका है, रेडी है। इसको ठंडा होने के बाद हम एक जार में भर लेंगे। और यदि हमें तेल कम लगे तो तेल और डाल देंगे गरम करके सरसों का तेल। मैं डब्बे में भर रही हूँ, मुझे थोड़ा सा तेल कम लग रहा है तो मैं सरसों का तेल गरम करके उसे ठंडा करके और उसके बाद डब्बे में डाल दूँगी ताकि हमारा अचार लंबे समय तक सुरक्षित रहे। अचार में तेल भी ऊपर तक होना चाहिए, वरना अचार में फफूंद लग जाती है। ये देखिए, अचार बिल्कुल डब्बे में मैंने भर दिया है और ये तेल थोड़ा सा कम है तो मैं गर्म करके और डाल दूँगी। इस प्रकार ये अचार बनकर तैयार है। दो दिन में इसको हल्की धूप में रखेंगे तो ये अचार बिल्कुल खाने लायक हो जाएगा और बहुत ही स्वादिष्ट अचार तैयार है। मेरा वीडियो देखने के लिए thank you. Like, comment, share और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए धन्यवाद।